Welcome to the studio traders. Hindalco को एंड पॉलीकैब ये दो स्टॉक्स को Trade करने के लिए हमने आज अपने public Telegram channel and private इन दोनों ही टेलीग्राम चैनल्स पर हमने शेयर किया था। पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर हमने सिर्फ इसके लेवल्स निकाल करके शेयर कर दिए थे कि रेंजेस अपनी यही रहेंगी और इन्हीं लेवल्स के पास हमें Trade एग्जीक्यूट करना है, शॉर्ट साइड की तरफ Trade करना है, सारी एक एक चीज़ हमने क्लियर की थी। बट पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर सिर्फ ये स्टॉक सेलेक्ट करके हमने दिया था, ये लेवल निकाल करके दिया था और हमने कहा था कि खुद ब खुद एनालाइज कीजिए कि आपको इसके अंदर करना क्या है। दो में से जो एक स्टॉक था अपने पास, अ, हिंडाल्को का, हिंडाल्को ने क्या किया, थोड़ी देर तक तो मूव दिखाया लेकिन इसके बाद फिर ये ऊपर की तरफ चला गया। जो, अ, मॉर्निंग की हमारी एनालिसिस थी उसके अकॉर्डिंग शॉर्ट सेल करना था और जो टारगेट पॉइंट था वो गैप अप ये जो हुआ था ना प्राइस, यहाँ तक का हमारा टारगेट था और कॉन्फिडेंस था कि प्राइस यहाँ तक मेरा गिर जाएगा। लेकिन कुछ मूव्स देखे यहाँ पर इस तरह के बने कि जिस वजह से मज़ा नहीं आया। फिर एक तो ये हुआ कि ये वाला तो गैप पूरा फिल्म, अ, फिल करना चाहिए था, बट प्राइस यहाँ तक आया और यहाँ से फिर ये ऊपर की तरफ चला गया, वो टर्न हो गया। टर्न हो जाने के बाद में ऐसा भी नहीं हुआ कि प्राइस आज का अपना 915 की कैंडल का हाई ही ब्रेक कर दे या इवन ओपन या फिर क्लोज प्राइस तक भी चला जाए, तो ऐसा भी नहीं हुआ, वो पूरी तरह से वो स्टॉक साइडवे ही हो गया। कुछ एक चीज़ें होती हैं कि प्राइजेस के जो price action बनते हैं हमारे लेवल्स के पास में, जब हम लोग लगातार किसी एक सिस्टम के ऊपर काम करते हैं तो कुछ कुछ चीज़ें हो जाती हैं जो देखने से लग जाता है कि जैसा हो रहा है ऐसा होना नहीं चाहिए, या जिस तरह से चीज़ें बन रही हैं तो कहीं ना कहीं हम अपने आप को फिर रोकने की कोशिश करते हैं कि नहीं थोड़ा सा रुक जाते हैं, Trade, Trade, Trade अभी एग्जीक्यूट नहीं करते हैं, थोड़ा सा रुक जाते हैं। हालांकि ब्रेकआउट हुआ, अब ऐसा नहीं है कि प्राइस ब्रेकआउट हो गया तो उसके बाद ही हमने Trade दिया था। ब्रेकआउट होने से पहले ही लेवल हमने मार्क करके दिया था कि अगर नीचे की तरफ निकलता तो फिर हम लोग उसको शॉर्ट के लिए देखेंगे, और शॉर्ट ही करेंगे, 101% शॉर्ट करेंगे, बाई नहीं करेंगे। अगर अप साइड की तरफ जाता तो फिर ये चला जाए। हालांकि हुआ क्या कि यहाँ पर जो price action बने और जिस तरह से ये ग्रीन वाली VOLUME आ गई हमारे पास, ये वाली कैंडल और ये जो VOLUME बनी, इसने कहीं ना कहीं कंफ्यूज कर दिया। प्राइस फिर देखिए हमारा नीचे की दिशा में तो आया है, बट इसके अंदर फिर वो कॉन्फिडेंस नहीं रहा हमको। प्राइस ने रिट्रेसमेंट दिखाया, अब प्राइस जब मेरा अप साइड की तरफ जा रहा था तो इसके अंदर देखिए वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही थी और जो गिरने वाली वॉल्यूम्स थी वो फिर वो लगातार कम होती चली गई। यहाँ पर देखिए वो कम हो रही थी। सारा स्टॉक अपने पास होने के बावजूद, लेवल्स निकालने के बावजूद, सब चीज़ें करने के बावजूद भी वहाँ पर लेवल को आइडेंटिफाई हम कर ही नहीं पा रहे थे। मतलब वो कॉन्फिडेंस ही नहीं आ पा रहा था कि हम Trade एग्जीक्यूट करें। Trade लगाते लगाते वो Trade हमने अपना कैंसिल कर दिया। आज एक भी Trade एग्जीक्यूट नहीं हुआ। जैसे ट्रेड बुक अपनी ओपन करते हैं, ऑर्डर बुक ओपन करते हैं, सो ऑर्डर बुक में देखिए कोई भी, अम, ऑर्डर नहीं लगा हुआ एंड पोजीशन बुक भी पूरी की तरह से खाली है, कोई Trade एग्जीक्यूट नहीं हुआ। सो, दूसरा जो Trade था हमारा वो था पॉलीकैब। अच्छा, फर्स्ट वाला तो हिंडाल्को था। हिंडाल्को के अंदर एक चीज़ हम आपको बताते हैं, टेक्निक है छोटी सी जिसका यूज़ हम लोग ट्रेड सेशंस में कर सकते हैं, Trade एग्जीक्यूट करते वक्त कर सकते हैं, और ये बहुत पुरानी टेक्निक है।
बहुत पुरानी इन द सेंस कि अब class में हमने इसको पढ़ाना बंद कर दिया है, ये इतनी पुरानी है। बट कहीं ना कहीं होता है कि पहले हम जिस चीज़ का यूज़ करते हैं या करते हैं तो इसका मतलब जब हम यूज़ कर रहे थे तो वो, बट धीरे धीरे हमने देखा उसको कि इसका यूज़ थोड़ा सा कम है, उसका हमें कोई बहुत बड़ा बेनिफिट नहीं मिला। लेकिन कुछ कंडीशंस ऐसे हैं जिसमें वो टेक्निक अभी भी काम करती है, जैसे कि हिंडाल्को था। अब आप कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करो, जैसे कि जस्ट फॉर एग्जांपल हमने एक कैंडल देख रही या डे टाइम फ्रेम पर जब हम रीड कर रहे हैं तो एक कैंडल हमारी इस तरह की बन रही है, मतलब वो डोजी टाइप की है। प्राइस जहाँ पर हमारा ओपन हुआ, ये तो क्रिश्चियंस वाला क्रॉस बन गया, सो इसको डोजी बनाते हैं पहले तो, जैसे ये, ये एक डोजी कैंडल बनी। अब यहाँ पर जो आपका ओपन प्राइस है और जो क्लोज प्राइस है, ये अभी भी क्रॉस ही लग रहा है, है ना, ये हमारी एक कैंडल बन गई डोजी। अब यहाँ पर जो अपना ओपन प्राइस और जो क्लोज प्राइस है, open price in the sense कि मॉर्निंग का अपना ओपन प्राइस एंड इसके बाद में लास्ट में जो प्राइस क्लोज हुआ वो यहीं कहीं आकर के क्लोज हो गया, इस जगह पे, है ना, इसी जगह पर मान के चलिए कि आकर के क्लोज हो गया। तो हुआ क्या कि प्राइस ने जहां तक भी अपना मूव दिखाया हायर टाइम फ्रेम पर, एक्चुअली हुआ कि उसने एक डोजी कैंडल फॉर्म कर दी, बट फाइव मिनट पर यहाँ पर ओपन था, यहाँ कहीं होकर के ये ऊपर की तरफ गया होगा और फिर ये क्लोज होकर के नीचे आया और यहीं पर ये अपना क्लोज हो गया। तो डे टाइम फ्रेम पर जब हम लोग देख रहे हैं तो यहाँ पर हमें एक डोजी कैंडल फॉर्म होती हुई नजर आ रही है। समझ रहे हैं कि प्राइस ने मूव तो अप एंड डाउन साइड यहाँ तक का दिखाया, बट जहाँ पर ये ओपन हुआ था वहीं के उसी के आसपास कहीं क्लोज हो गया। बट इस पूरे मूव स्ट्रक्चर्स के बाद में प्राइस ने कहीं ना कहीं अपनी कोई एक सिग्निफिकेंट कैंडल छोड़ी होगी जो कि इंपॉर्टेंट होती है। कैंडल्स के सिग्निफिकेशंस की एक टेक्निक होती है उसको फाइंड करने की, मतलब बहुत सारे लोग इससे परिचित हैं, सबको मालूम भी है, हम बहुत हम इसका यूज़ भी करते थे शुरुआत के दिनों में, इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता था। अब देखिए कैसे होता है कि हमें एक सबसे ज़्यादा हाई वॉल्यूम फाइंड करनी होती है कि एक ट्रेंड में जब मार्केट नीचे की दिशा में गिर रही है तो इसके अंदर से हमें एक कैंडल निकालनी पड़ती है जो कि हाई वॉल्यूम की होती है। समझ रहे हैं ना कि यहाँ पर देखिए प्राइस ने हाई कहाँ पर लगाया है मेरा, ये इस जगह पर हाई लगा और ये लो लग गया। अब हमें देखना है इस पूरे ट्रेंड के दौरान में सबसे हाई कैंडल कौन सी बन रही है, तो हमें पता चल रहा है कि 920 की कैंडल हमारी सबसे हाई कैंडल है। अब अगर डे टाइम फ्रेम पर ये अपनी एक डोजी कैंडल फॉर्म हो रही है तो लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के इसकी एक सिग्निफिकेंट कैंडल हम लोग फॉर्म कर लेते हैं, फाइंड करते हैं और ये बन जाती है मेरी इंपॉर्टेंट कैंडल। एक्चुअली होता क्या है कि प्राइस यहाँ से सपोर्ट लेने की कोशिश करती है, क्योंकि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में जब आप देखोगे इसको डे टाइम फ्रेम पर, डे टाइम फ्रेम पर देखिए इसने क्या किया ना, एक डोजी कैंडल फॉर्म कर दी है ना। इस वाली रेंज को हम चलिए डिलीट कर देते हैं, ब्लैक वाली लाइन को डिलीट करते हैं, इसको भी डिलीट कर देते हैं। अब ये डोजी कैंडल बन गई। अब इसने four double six point four zero और हाई जो हमारा बन रहा है वो फोर सेवेंटी थ्री के आसपास का बन रहा है, फोर सेवेंटी फोर का। इस बीच में कहीं ना कहीं एक कैंडल ऐसी फाइव मिनट पे फॉर्म की है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इस केस में हम क्या कर लेंगे, उस कैंडल को उठा करके मार्क कर लेते हैं और देखते हैं कि प्राइस ने जहां तक का भी अपना मूव दिखाया था प्राइस वहां पर सस्टेन नहीं कर पाया। अब इसको समझिएगा, कि प्राइस हमारा गया तो अप साइड की तरफ तक था, यहाँ से नीचे गिरा, फिर कोशिश की ऊपर की तरफ जाने की, यहाँ तक कहीं ये सस्टेन किया अपने आप को, यहाँ से फिर ये नीचे की तरफ गिर गया और वापस से ये ओपन प्राइस था और यही क्लोज प्राइस बन गया। तो कुछ बहुत बड़ा ड्रास्टिक डिफरेंस तो है नहीं। तो प्राइस ने जहाँ पर भी ये इतनी सारी कैंडल्स बनाई है, इसमें कहीं ना कहीं एक इसने चेक पॉइंट बनाया होगा अपना। वो हमें कैसे पता चल रहा है? वॉल्यूम्स के थ्रू, ना, हाई वॉल्यूम हमने निकाल लिया। अब इसमें इसी वॉल्यूम का हमने हाई मार्क कर लिया। अब प्राइस ऊपर से नीचे की दिशा में जा रहा है या नीचे की ऊपर, नीचे से ऊपर की दिशा में जा रहा है, इसके ऊपर डिपेंड करता है कि इस कैंडल को मार्क कैसे करना है। उतना डीप डाइव नहीं करेंगे, डीप एनालिसिस नहीं करेंगे, बट इतना समझ के चलिएगा इस कैंडल को हमने हाई मार्क कर लिया। अब देखिए यहाँ पर होता क्या है कि प्राइस उसी कैंडल के लो से या फिर हाई से सपोर्ट लेने की कोशिश करता है, और मॉर्निंग में एक्चुअली हुआ यही, प्राइस इस वाले लेवल को ब्रेक कर देगा। जब हमने अपने TELEGRAM CHANNEL पर ये लेवल्स ड्रॉ किए थे तो हमें यही लग रहा था कि प्राइस अपनी इस रेड वाली लाइन को नीचे की तरफ ब्रेक कर देगा। अगर ब्रेक किया तो यही अपना बेनिफिट हो जाएगा, इसी के ब्रेकआउट का हमें प्रॉफिट देखने को मिलेगा। लेकिन ऐसा तो हुआ नहीं, प्राइस यहाँ पर आया और ये हमें लगा कैसे ना, क्योंकि जितनी स्लो, जितनी कम वॉल्यूम के साथ प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर रहा था ना, जैसे यहाँ पर देखिए सेलिंग की वॉल्यूम्स नहीं आई, यहाँ पर भी वॉल्यूम नहीं आई, यहाँ पर भी नहीं आई, ये एक कैंडल है और उसके बाद में फिर से वॉल्यूम्स हमारी गिरने लग गई। छोटे छोटे सिम्टम्स हो रहे थे जिसको देख करके मालूम भी था कि हाँ शॉर्ट करना है, लेकिन वो कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा था, कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं हुआ आज। तो ये तो बात हो गई हमारे इसकी हिंडाल्को की। अब आज की वीडियो में जो हम चीज़ बताने की आपको कोशिश कर रहे हैं कि कौन से ऐसे ट्रेड्स होते हैं या किस तरह से हम लोग अपने स्टॉप लॉस को हिट होने से बचा सकते हैं। कैसे पता चलेगा अपना कि स्टॉप लॉस हिट हो गया नहीं। देखिए, एक प्रॉपर price action, जिस price action के थ्रू आप काम कर रहे हो, आपके अपने कुछ पेट, कुछ फेवरेट price actions होते हैं। अब मार्केट में हमको जो हमारा फेवरेट है, हमारे किसी भी लेवल को, किसी भी लेवल को हाई वॉल्यूम के साथ, किसी भी लेवल से हमारा मतलब है कि मेरा प्री डिफाइंड वो लेवल जो कि high volume and high price movement के साथ ब्रेक किया जा रहा है और रिट्रेसमेंट पर हम उसके अंदर अपनी एंट्री बना लेते हैं, या बहुत बार चांसेस ऐसे आते हैं कि हम एग्रेसिव एंट्री बनाते हैं, बट यहाँ पर ऐसा कुछ हुआ नहीं। यहाँ पर वॉल्यूम्स के स्ट्रक्चर्स देख करके बिल्कुल भी हमें कॉन्फिडेंस नहीं आया कि हम ट्रेड एग्जीक्यूट करें। अच्छा, अब हम देखें कि क्या टेक्निक भी कुछ है यहाँ से हम लोग ट्रेड अपना बचा सकते हैं या स्टॉप लॉस हिट ना उसकी कोई टेक्निक भी है। हालांकि इस तरह की कुछ बहुत खास टेक्निक्स नहीं है, लेकिन हाँ लोअर टाइम फ्रेम के हमारे जो अपने price actions हैं, जो class वगैरह में भी हम डिस्कस करते हैं, वो जो price actions होते हैं ना, वो कहीं ना कहीं उस सिम्टम को शो कर देते हैं। अब सिंपली अभी आप इतना समझ लीजिए कि हमारा एक ये पॉइंट है, इस पॉइंट के नीचे आप देखोगे कि प्राइस में जो ऑलरेडी हम बता चुके हैं, एक लो लगता है, एक हाई लगता है, एंड यहाँ से प्राइस हमारा सपोर्ट लेने लगता है। ठीक है, अब अगर प्राइस को इस लेवल के नीचे निकलना है, अगर इसके नीचे जाना है, तो यहाँ क्या करना होगा ना कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आपको देखने को मिलेंगे, जबकि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं, वॉल्यूम्स आने ही बंद हो गए। जैसे प्राइस रेंज पर इसके अंदर वॉल्यूम्स ही आने बंद हो गए। अब ब्रेकआउट हो गया तो ट्रेड मारना चाहिए था ना, वॉल्यूम्स नहीं आ रहे।
और प्राइस को अगर ऊपर जाना है तो फिर ये ऊपर भी चला जाए, बट जो बाइंग्स के वॉल्यूम हमारे वो भी नहीं आ रहे जो पॉजिटिव वॉल्यूम्स हैं। और प्राइस क्या कर रहा है ना, अपने हाई को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। ये वाले कुछ पॉइंट्स होंगे या फिर ये वाले कुछ पॉइंट्स हो गए, इनको प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। और वॉल्यूम्स नहीं आ रही तो इसका मतलब क्या होता है कि प्राइस अप में भी कोई बहुत बड़ा मूव नहीं दिखा सकता, तो चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो कुल मिलाकर के इस स्टॉक के अंदर ये था कि ये साइड भी हो जाएगा, जिस वजह से हमने क्या किया कि ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं हुआ और इसी वजह से इस स्टॉक के अंदर हम अपना स्टॉप लॉस देने से बच गए। अब इसके बाद में अगर हम मेन पॉइंट पर आते हैं तो कि किस तरह से हम लोग अपना स्टॉप लॉस देने से बच सकते हैं मार्केट में, तो देख लो अगर आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले तो आप वहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करोगे। और ये जो कैंडल के बारे में अभी हमने बताया ना, ये बहुत कम यूज़ में होती है, लेकिन इसका बहुत रेयर केस में हम यूज़ करते हैं, बहुत रेयर केस में। जैसे डे टाइम फ्रेम पर अगर हमें कोई डोजी मिल गई तो उस डोजी कैंडल के अंदर हम अपनी एक इंपॉर्टेंट कैंडल फाइंड कर लेते हैं। अब ये कैंडल क्या बता देती है कि हमें ब्रेकआउट देखना था, इस चीज़ को समझिएगा कि हमें जो ब्रेकआउट देखना है वो इस वाली कैंडल का देखना था। अब ये भी समझ में आ रहा है कि प्राइस जिस तरह से नीचे की दिशा में आ रहा है, हमें नहीं लग रहा है कि प्राइस इस वाली कैंडल का, यानी कि ये वाला जो सपोर्ट है इसको बहुत ईजिली ब्रेक कर पाएगा, क्योंकि वॉल्यूम्स नहीं ना, वॉल्यूम्स तो नील हो गए, प्राइस नीचे की तरफ आ रहा है बट वॉल्यूम्स नहीं है। और जब ये ऊपर की दिशा में वॉल्यूम जा रही है तो प्राइस भी हमारा वापस हमारी रेंज के अंदर आ गया। बहुत समझ, समझ के साथ काम करने की चीज़ है। आप कहिए कि बस एक बार में हमने आपको बता दिया, आपको समझ में आ गया तो कल से चलिए ठीक है, अब हमारा स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा। एक होता है ना कि अब मान के चलिए प्राइस को नीचे की दिशा में गिरना है या फिर ऊपर की दिशा में जाना है, तो ये हमारे क्या हो जाते हैं ना, कुछ एक सपोर्ट पॉइंट बन जाते हैं। ये कुछ सपोर्ट पॉइंट है। अब प्राइस को अगर नीचे की तरफ गिरना है तो वो अपने सपोर्ट को ब्रेक करते हुए नीचे जाएगी, जैसे कि ये पॉइंट हो गया, फिर अप साइड की तरफ। अब हमें मालूम है कि प्राइस को नीचे की तरफ जाना है और यहाँ से अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है इस वाली जगह से, तो हमें सपोर्ट कौन से कैश करने पड़ेंगे, ये वाले। अब इस वाले सपोर्ट को ब्रेक करने के लिए जितनी वॉल्यूम्स की ज़रूरत है या जिस तरह के प्राइस की स्पार्कनेस की ज़रूरत है, वहाँ पर अगर ये हमको नहीं शो हो रही है और प्राइस हमारे इस वाले लेवल पर है, यहाँ पर हमें वॉल्यूम्स नहीं आती हुई दिख रही हैं, तो क्या होता है ना कि इस वाले लेवल को प्राइस ब्रेक नहीं कर पाएगा, ऐसा हम लोग अंदाज़ा लगाते हैं। इस तरह का प्रेडिक्शन होता है कि वॉल्यूम, वॉल्यूम्स नहीं है या हमारे जो अपने प्राइस एक्शंस हैं, जिन फॉर्मेशंस को देख करके हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, वो यहाँ पर बन नहीं रहे हैं, तो हम यहाँ से फिर ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करते, क्योंकि ये लग जाता है कि लेवल ब्रेकआउट तो नीचे की तरफ हो सकता है, बट मे भी हो सकता है फेल हो जाए। हो सकता है जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करने जा रहे हो तो ये छोटी छोटी चीज़ें आप ना देखते हो ना, लेकिन समझने वाली तो बात है ही। अब किसी भी, अब हम शॉर्ट करें तो इसका मतलब कि प्राइस को सपोर्ट ब्रेक करना पड़ेगा। अब पर्टिकुलर वो सपोर्ट जिसके ऊपर हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं, लाइक कि ये हमारा सपोर्ट है, इसके नीचे प्राइस को जाना होगा तभी हमारा प्रॉफिट है। अब प्राइस इस वाली रेंज के ब्रेकआउट से पहले अगर सिम्टम दिखा देता है कि कम वॉल्यूम आ रही हैं या प्राइजेस के जो ब्रेकआउट हैं वो बहुत स्ट्रांगली नहीं हो पा रहे हैं, तो अवॉइड कर देते हैं उसको। इस तरह से क्या होता है ना, हम अपना एक स्टॉप लॉस देने से बचा लेते हैं मार्केट को।
अब इसी केस में देख लो, क्योंकि यहाँ पर ये प्रिकॉशंस हैं जो एक ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले हम लेते हैं। अब हमने क्या किया, हिंडाल्को के थ्रू हमने बताया कि प्रीवियस डे में एक इंपॉर्टेंट कैंडल कैंडल हमने निकाली ये वाली, है ना। अब ये सपोर्ट एरिया था और इसी सपोर्ट का ब्रेकआउट हमें चाहिए था, बट सपोर्ट के ब्रेकआउट से पहले हमें लग रहा है कि नहीं, ब्रेकआउट जिस तरह से मार्केट नीचे आ रही है, चांसेस चांसेस बन भी सकते, लेकिन फिर वो कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं हुआ। और इसके अलावा इसमें तो स्टॉप लॉस अपना चला गया था। और दूसरा जो स्टॉक हमने दिया था वो था पॉलीकैब। पॉलीकैब ने बहुत बेहतरीन मूव दिखाया, बहुत अच्छा मूव दिखाया। लेकिन फिर ये वाला जो पॉइंट बन रहा था, जैसे ये ग्रीन वाली कैंडल थी हमारी, जो एंट्री का एरिया बन रहा था, इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना था अपना। यहाँ पर वॉल्यूम्स के एंड प्राइस को दोनों के कंफर्मेशन थे हमारे, हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते थे। लेकिन फिर जब हमने देखा कि हिंडाल्को इस तरह की मूवमेंट दिखा रहा है, इस तरह की हरकत दिखा रहा है, और फिर यहाँ पर जो अपना पॉलीकैब है वो भी इसी तरह की मूवमेंट्स दिखा रहा है, तो मन नहीं हुआ, फिर अंदर से इच्छा नहीं हुई कि फिर हम कोई ट्रेड एग्जीक्यूट करें। हालांकि अगर हम इसको करते तो प्रॉफिट में तो रहते, ये hundred and one percent sure है, प्रॉफिट में रहते। और यहाँ पर हम निकल भी जाते, ये जो कल की जिस कैंडल ने लो लगाया है, जस्ट इसका हाई हमारा टारगेट पॉइंट होता। यही तो वो कैंडल है ना जिसने कल लो लगाया था, क्योंकि ये नाइन फिफ्टीन की कैंडल, इसके बाद में ये वो कैंडल जिसने लो लगाया था। एंड वॉल्यूम्स के स्ट्रक्चर्स के भी थ्रू हमको लग रहा है कि यही हमारा सपोर्ट पॉइंट है। प्राइस ने क्या किया, इस ब्लैक वाली कैंडल के ऊपर जैसे ही इसने क्लोजिंग दी, फिर नीचे रुका नहीं है ये, फिर ये सीधे ऊपर की तरफ ही चला गया है। मतलब कि यहाँ पर क्या हो रहा है कि प्राइस ने ये वाला लो लगा देने के बाद में एक हाई लगाया, कहीं ना कहीं इसके लो पर बायर्स बैठे होंगे और यहाँ पर सेलर्स बैठे होंगे। प्राइस ने जैसे ही अपने सेलर्स को बीट किया, सीधे ऊपर की तरफ चला गया। और आज की मार्केट ने क्या किया, एक अपने डे टाइम फ्रेम के लेवल से टच होकर के सीधे नीचे की तरफ आई मार्केट, यहाँ पर आई। तो ये हमारा एक सपोर्ट एरिया होता है जहाँ पर हम लोग अपना टारगेट बुक करने की कोशिश करते हैं। और ऐसा नहीं है कि एग्जैक्ट हाई के पास में ही हम अपने टारगेट बुक करते हैं, हो सकता है थोड़ा सा बफर देते, इस वाली कैंडल के पास में हम टारगेट बुक करते या फिर इस कैंडल के थोड़ा सा ऊपर में बुक करते। कुल मिलाकर के अगर हम ये ट्रेड एग्जीक्यूट किए होते तो यहाँ से हमें अच्छा टारगेट मिलता, बट नहीं, कोई ट्रेड एग्जीक्यूशन नहीं। तो सिंपल सी चीज़ जो आज के वीडियो से हम आपको क्लियर करना चाह रहे हैं, समझाना चाह रहे हैं, ट्रेड एग्जीक्यूट अगर आप करने जा रहे हो तो कुल मिलाकर के पूरा कॉन्फिडेंट हो जाओ, अदरवाइज स्टॉप लॉस देने से आप बच जाओगे अगर आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है ट्रेड एग्जीक्यूट करते समय। अच्छा, कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है अगर दूसरे शब्दों में अगर हम बोलें तो क्या डर भी होता है, एक फियर भी होता है। फियर होना और कॉन्फिडेंस नहीं होना ये दो अलग बातें हैं। अलग बातें इन द सेंस कि हम देख रहे हैं कि टेक्निकली तो हम सही हैं, बट जितने ट्रेड्स हम भी आज तक हमने एग्जीक्यूट किए हैं, जितने भी ट्रेड अभी तक हमने एग्जीक्यूट किए हैं, जो money managment या जो रिस्क मैनेजमेंट हम लेते हैं उसके अकॉर्डिंग price action जो हम देखते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग हमें नहीं लग रहा है कि जो ब्रेकआउट हो रहा है वो सक्सेस होगा। तो ये एक प्रोफेशनल वे हो गया ना, इसके पीछे लॉजिक है ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करने के पीछे का, क्योंकि अब नहीं लग रहा है हमको कि कुछ होगा।
अब इसको अगर हम टेक्निकल लैंग्वेज में लेकर के जाएँ तो हो सकता है टेक्निकल लैंग्वेज में कुछ आपको शब्द कुछ अच्छे मिले, जैसे कि हम आपको समझा दें कि आपका प्राइस है वो 0.2 परसेंट चला होना चाहिए, वॉल्यूम्स टू मिलियन से ज़्यादा ही होनी चाहिए, या प्राइस आपका 500 का होना चाहिए, या कुछ इस तरह के टेक्निकल टर्म्स के मार्केट में आप देख लो कि चार कैंडल ब्लैक और चार कैंडल वाइट बन जाए या ग्रीन बन जाए तो ट्रेड एग्जीक्यूट ना करो, ऐसा कुछ नहीं होता। बस क्या वो देखने से आपको जस्ट लगेगा कि महसूस नहीं होगा, आपको ठीक महसूस नहीं होगा, अच्छा महसूस नहीं होगा। कोई ट्रेड अगर ब्रेकआउट मार रहा है, कोई स्टॉक अगर ब्रेकआउट मार रहा है तो आपको फील ही नहीं होगा ये। मे बी आज हम जो लैंग्वेज यूज़ करें वो थोड़ा सा प्रैक्टिकल लैंग्वेज है, वरना ऐसे क्या है, ये तो हाई वॉल्यूम वाली कैंडल हो गई, डे टाइम फ्रेम पर ये क्लोज प्राइस हो गई, ये हाई प्राइस हो गई, जहाँ पर रिजल्ट निकला था, यहाँ पर क्या हुआ कि डे की सबसे ज़्यादा वॉल्यूम आ गई थी या डे की सबसे कम वॉल्यूम आ गई थी, ये टेक्निकल चीज़ें हो गई। अभी जो चीज़ें थोड़ा सा प्रैक्टिकल वे में आकर के हम आपसे डिस्कस करने लग गए, तो वो लैंग्वेज आप तभी अंडरस्टैंड कर पाओगे जब एक अच्छा खासा आपको एक्सपीरियंस होगा ट्रेड एग्जीक्यूट करने का। कभी-कभी आप भी ये महसूस करते होगे कि टेक्निकली तो सब कुछ सही है बट फिर भी यार मन नहीं हो रहा ट्रेड एग्जीक्यूट करने का। तो ये तो हो गया एक एक्स्ट्रा प्रिकॉशन लेना, ट्रेड लेने से पहले थोड़ी सी सावधानी रखना। और दूसरा जो हम फियर की बात कर रहे थे कि डर की वजह से भी होता है कि आप ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करोगे, तो वो फिर गलत बात हो जाती है। टेक्निक्स भी सारी सही हैं, सब कुछ सही है, लेकिन मेरा लॉस हो जाएगा। अब पचास रुपये का हमारा रिस्क है या पाँच सौ का हमारा रिस्क है, मेरा पाँच सौ का लॉस हो जाएगा, आप क्या करें, नहीं हम पाँच सौ रुपये नहीं दे सकते, तो ये डर हो गया। सारी चीज़ें सही होने के बावजूद मार्केट आपके डायरेक्शन में चल रही है, उसके बावजूद भी अगर हम ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाह रहे हैं और फियर की वजह से रुक रहे हैं तो ये गलत है, फिर ये गलत हो गया। जिस वजह से हमने आज ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया। टेक्निकली सारी चीज़ें सही थी बट जिस तरह से प्राइस ब्रेकआउट हमारा दिखा रहा था, यहाँ पर भी आप देख रहे हो ना कि प्राइस जैसे ही इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे आकर के परफॉर्म करना है, जिस जिस तरह से जैसे इसने स्टार्ट किया, यहाँ पर वॉल्यूम्स नहीं है, देख रहे हैं आप, वॉल्यूम्स नहीं है, बिल्कुल स्लो हो गए। और फिर यहाँ पर वॉल्यूम्स आ गए, वॉल्यूम्स आए तो फिर प्राइस भी गिर गया। ये कॉन्फिडेंस आया हमको कि हम कर सकते थे, लेकिन फिर नहीं, मन इच्छा नहीं अंदर से ट्रेड एग्जीक्यूट करने की। और मे भी अगर हम करते ना मॉर्निंग में, अब क्योंकि चल चुका है पॉलीकैब तो इसलिए हम बोल सकते थे कि हम पॉलीकैब को ट्रेड कर रहे हैं, लेकिन अगर हमें ट्रेड करना होता तो मॉर्निंग में हो सकता है हम हिंडाल्को को ट्रेड कर देते, लेकिन बच गए। किस्मत अच्छी थी कि ट्रेड हम एग्जीक्यूट नहीं कर पाए, वरना स्टॉप लॉस ही चला जाता है। तो, तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, छोटी छोटी टेक्निक्स हैं जिसको कि अगर आप चार्ट्स के ऊपर लगाओगे तो स्टॉप लॉस देने से बच सकते हो। समराइज़ करें अगर हम लोग आज के अपने टॉपिक को, आज की वीडियो को, पहली चीज़ तो कॉन्फिडेंस अगर ना आए आपको अपने चार्ट के ऊपर, प्राइस एक्शंस के ऊपर या वे ऑफ ब्रेकआउट के ऊपर या वॉल्यूम्स के ऊपर, तो ट्रेड एग्जीक्यूट मत करो। दूसरा, जब हम लोग ये देख रहे हैं कि कोई भी कैंडल, अब या आज पर तो हमने देख लिया अपना एक एग्जाम्पल कि प्रीवियस डे की ये हमारी एक इंपॉर्टेंट कैंडल हो गई है ना, ये इंपॉर्टेंट कैंडल बन गई हमारी, तो इस कैंडल का ब्रेकआउट जरूरी है और मार्केट इस कैंडल का ब्रेकआउट अगर करती है तो मूव अच्छा आएगा। अब ब्रेकआउट देने के लिए मार्केट नीचे आ रही है बट उसका वे ऑफ स्ट्रक्चर क्या बन रहा है, प्राइस जिस तरह से नीचे की तरफ आ रहा है, जैसे नीचे की तरफ आ रहा है वो किस स्पीड में आ रहा है, क्या स्पार्कनेस उसके अंदर, जो वॉल्यूम्स बन रही हैं क्या वो ऐसी छोटी छोटी वॉल्यूम्स हैं या फिर बड़ी वॉल्यूम्स आ रही हैं। अगर बड़ी वॉल्यूम्स है मतलब एक सपोर्ट एरिया को ज़्यादा क्वांटिटी के साथ ब्रेक किया जा रहा है, अगर किसी एरिया को ज़्यादा क्वांटिटी के साथ ब्रेक नहीं किया जा रहा है तो फिर रुक जाओ आप, है ना, मत ट्रेड एग्जीक्यूट करो। तो वहाँ पर प्रिकॉशंस लेने की ज़रूरत है। आई होप कि समझ में आएगा जो भी चीज़ हम क्लियर करना चाह रहे हैं। और आज की वीडियो में सिंपल सी चीज़ वही कि ट्रेड हमने एग्जीक्यूट नहीं किया, क्यों नहीं किया, उसके पीछे का रीज़न जस्ट हमने आप लोगों के साथ शेयर किया। वीडियो अगर अच्छा लगा तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, और अगर चैनल पर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks and we will meet again.